हेलो प्रेंड्स और यल्कम टू माई चैनल आज मैं कोटोरी काट ब्लाउस काटिंग और स्टिचिंग करके बताऊंगी उसके लिए मैंने 80 सिंटिमीटर फेब्रिक लिया यह ब्लाउस पीज है अभी इसको काटिंग करके दिखाऊंगी में जब ब्लाउस की मेजर्मेंट है व गमर है 31 तब पहले प्लाउस का जो पीछे का पाठ है वह काटिंग करके दिखाऊंगी यह टू फोल्ड है यह जोएन साइड है और यह खुला साइड है पहले ब्लाउस का लंबाई लोंगी लंबाई लोंगी मैं 15 15 लिया लंबाई उसकी बाद शोल्डर लोंगी फाइब एन हाफ फाइब एन हाफ शोल्डर लोंगी आर्म हुन लोंगी 6 यह 6 लिया आर्म हुन उचकी बाद छाथी लोंगी पने नौ छाथी का चोता हिस्सा तो पने नौ होता है यह लिया पने नौ उसके बाद टू इंच एक्स्ट्रा रखना है तू इंच एक्स्ट्रा रखना है उसके बाद गला लोंगी टू यह डीब गला होगा इसके लिए मैं टू ले रहे हूं गला का जो चौराई है वह टू लिया अभी कमर लोंगी जीतना मैं चाती लिया चाती जीतना लिया इलावन चे थुरा कम जीतना चाती लिया उससे हाफ इंच कम कर दूँगी मैं कमर के लिए यह हाफ इंच कम कर दिया अभी गल का डीप लोंगी डीप लोंगी नाइन यह नाइन लिया डीप अभी इसको ऐसे जैन करना है अभी आर्म होल का शेप देना है शेप देना है वान एंड हाफ इंच पर शेप देना है अभी गल का शेप देना है यह हो गया अभी काटिंग कर लोंगी यह हो गया अभी प्रांट पाट काटिंग करोंगी कि इह 2 फिल्ट किया यह जो कप्ला पचा है इस पैसे टू फोल्ट किया उसके बाद जो बेक पांट है इसको ऐसे रखना है इसके उपर उसके जो आर्म होले एस तरह रहेगा ऐसे रखें सिथा जैसे हैसे निशना लगा लेना सेम टू सेम जो पीछे का पाठ है इस सैट से टू इंच एक्स्टर लेना है ऐसे अभी पहले आर्म होंड का शेप देना है इसको एसे हाफ इंच अंदर की तरह देना है ऐसे उसके बार गले का डीप लेना है फाइव एन हाफ यह हुआ फाइव एन हाफ फाइव एन हाफ उसके बाद इस सैट से इधर आना है थ्री इंच थ्री इस सैट से इस सैट थ्री इंच उसके बाद यह जो निचाना है इसको ऐसे इसके साद जोर देना है ऐसे उसके बाद यहां से शीक्स इंच नीचे यहां शीक्स इंच नीचे आना है उसके बाद इधर लेना है 8 and half 8 and half लेना है अभी इसको ऐसे जैन करना है यह हुआ 8 and half अभी इसको ऐसे जैन करना है 8 and half का हाफ लेना है तो 4 and half से थोड़ा कम है अभी उपर की तरह 1 and half इस साइट भी 1 and half उठाना है अभी इसको ऐसे मिलाना है ऐसे अभी इहां से 2 and half से थोड़ा ज्यादा है पोने तिन अभी इसको ऐसे मिला देना है इहां हालका सा शेव देना है इसे उसके बार इहां लेना है 4 and half यह हुआ 4 and half जैसे सीदा वैसे लेके आना है यह हुआ और इस साइट है half इदर half लेना है और इदर लेना है 1 and half अभी इसको ऐसे मिलाना है 1 and half इदर half 1 and half 1 and half इसको मिला देना है अभी इस साइट हलका से इसे उठा देना है उपर की तरफ इस सेट लेना है 6 and half अभी इसको ऐसे मिलाना है यह जै गला है इसको हलका सा ऐसे ऐसे शेप देना है ज्यादा नहीं यह हो गया अभी काटिंग कर लेना है अभी नीचे का और एक पाट रहे गया वो काटने के लिए इसको ऐसे रखना है इसके बराबर से लेना है उसके बाद यहां से 5 इंस लेना है मैं ज्यादा रखूंगी कौम नहीं रखूंगी बाद मैं ज्यादा होगे तो काट के फेक दूँगी उसके बाद ऐसे शेप देना है कि यह कंप्लिट हो गया अभी स्टिचिंग करके बताऊंगे यह हो गया अभी स्टिचिंग करके बताऊंगे कि यह हो गया अभी स्टिचिंग करके बताऊंगे